बारिश के मौसम के भी अलग ही किस्से हैं जहां एक तरफ गर्मा गरम चाय, पकोड़े और भुट्टा खाने को मिलता था वही दूसरी तरफ स्कूल जाने में नानी यादा जाती कई बार खत्रों के खिलाडी बन के चाता घर पे ही भूल के स्कूल चले जाते थे पर हवा तब निकल जाती जब चुटटी के टाइम पे जोरों से बारिश होती जब तक अपने नण्हे से दिमाग पे जोर डाल ही रहे होते थे कि अप घर कैसे जाएं तब तक पता नहीं कहां से मम्मी चाता लेके प्रकट हो जाती मम्मा को देख के जान में जाना जाती पूरे रस्ते में स्कूल में हुए किस्सों के बारे में बताती और मम्मी मुझे अपने आचल में छुपा के बारिश से बचाती और हम कब घर पहुँच जाते पता भी नहीं जलता